Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग पौंडीचेरी T10 MEN की बात करेंगे, जो कि मैच होगा पैट्रियट्स और रॉयल्स के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर करते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कप्तान वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। Pitch Report देखते हैं और लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम भी देखते हैं कि कौन से प्लेयर को लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने Subscribe नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को Subscribe कर लेना है, क्योंकि ये टूर्नामेंट हम लोग पूरी कवर कर रहे हैं। इसके साथ साथ यहाँ से आपको और भी कई सारी टूर्नामेंट्स के वीडियोस मिलेंगे। आ, बहुत सारी T10 और टी ट्वेंटीज वगैरह चल रही है, उसके मैचेस के वीडियो भी आपको यहाँ पर मिलने वाला है। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले Subscribe कर लेना है। साथ ही में, आ, साथ ही में आप लोग ने अभी तक हमारा telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम से भी जुड़िएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको वीडियो की अपडेट मिलने वाली है, लाइनअप की अपडेट मिलने वाली है, बैटिंग ऑर्डर्स मिलने वाले हैं। इसके साथ साथ जो प्लेयर आखिर में ऐड होते हैं उनके रिकॉर्ड और उनके स्टैट्स वगैरह आपको telegram channel पर मिलने वाले हैं। तो इस telegram channel से जुड़िएगा। और इसके साथ साथ सबसे लास्ट में हमारी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो टीम रहेगी वो भी आपको telegram channel पर ही प्रोवाइड की जाएगी। तो telegram channel से अभी तक नहीं जुड़े तो telegram channel से जुड़ जाएगा। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसी लिंक से ही आपको telegram channel को ज्वाइन करना रहेगा। बात करते हैं इस मैच की, तो ये मैच दोपहर में खेला जाएगा 2 बजे Cricket association Puducherry ground 4 में, जहां पर Pitch Report की बात की जाए तो न्यूट्रल और बैलेंस, हालांकि रन्स अच्छे बने हैं अभी तक की बात की जाए तो कई मैचेस के अंदर 170 प्लस, 130 प्लस, इसके साथ यहाँ पर 100 प्लस भी बन रहे हैं। मैक्सिमम एवरेज स्कोर की बात की जाए तो 90 से 100 के बीच में सबसे ज़्यादा बार रन्स बने हैं। चेजिंग रिकॉर्ड की बात की जाए तो टोटल अभी तक 45 मैचेस इस ग्राउंड के ऊपर खेले गए, इस टूर्नामेंट के अंदर खेले गए, जहां पर 26 बार यहाँ पर चेजिंग करते हुए टीम जीती है, 19 बार पहले बैटिंग करते हुए टीम जीती है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर टीम टॉस जीत के पहले, अ, चेज करना पसंद कर सकती है, क्योंकि ज़्यादातर यहाँ पर चेजिंग करने वाली टीम को एडवांटेज रहा है। बात करते हैं हम लोग यहाँ पर सबसे पहले पैट्रियट्स की, जो कि 11 मुकाबले खेले जिसमें से 5 जीते, 6 मुकाबलों में इनको हार का सामना करना पड़ा है। ओपनिंग में सिद्धार्थ नायडू के साथ आयुष शर्मा आपको दिखेंगे, दोनों ही as a player very important pick. Even Ayush Sharma default कप्तान और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस है, डिफॉल्ट यानी कि सबके कप्तान वाइस कैप्टन रहेंगे, इवन हमारी टीम के भी रहेंगे। ये सेफ है क्योंकि कंसिस्टेंट है, यहाँ पर बड़े लेवल का प्लेयर है और इस तरह के अच्छे फॉर्म में भी है। इसके साथ आर राम प्रकाश की बात की जाए तो ये ठीक है, यहाँ पर कोई चॉइस ना मिले तो ले सकते हो। ओवरऑल 51 मैच का अनुभव है, जहाँ पर करीब 18 के एवरेज से यहाँ पर 776 रन है। उस दौरान 10 विकेट भी है, लेकिन यहाँ पर भी इन्होंने ओस नहीं करवाई और पिछली टूर्नामेंट के अंदर भी ओस नहीं करवाई थी। फिर बात करते हैं हम लोग यहाँ पर हरिप्रसाद है, जो कि एज अ प्लेयर के साथ कप्तान और वाइस कैप्टनशिप की ये भी चॉइस रहेंगी। लास्ट मैच में हमारी टीम के वाइस कप्तान थे, जहां पर इन्होंने 15 रन किए, साथ में यहाँ पर एक विकेट निकाली। इसके पहले भी हमने इसी टूर्नामेंट के दौरान कई बार इनको कप्तान और वाइस कैप्टन किया है और आगे भी हम लोग कर सकते हैं, इस मैच के लिए भी कर सकते हैं। मैंने आपको पहले भी बताया कि अगर ये लाइनअप में दिखता है तो इनको आप लोग कप्तान वाइस कैप्टन कर सकते हो। इसके साथ पृथ्वीराज वेंकटेशन ओके ओके, इनको आप लोग जीएल में लोगे। बाकी बात करते हैं हम लोग यहाँ पर सुदर्शन सिंह, ये पिछली दो तीन मैच के अंदर हमारी टीम का हिस्सा रहा है, हर मैच के अंदर हमने इनको लिया हुआ है। आ, इनके पीछे रीजन है क्योंकि ओवर्स करवा रहा है पूरी। विकेट्स की बात की जाए तो यहाँ पर दो विकेट, यहाँ पर दो एक विकेट यहाँ पर, और पिछली दोनों मैच के अंदर भी एक एक विकेट निकालते आ रहे हैं। ओवरऑल 109 मैच में करीब 27 के एवरेज से 1941 रन है, 75 विकेट है। देखो पहली दोनों में क्या ना बैटिंग नहीं आई, जैसे ही बैटिंग आई इन्होंने 20 रन किए, जैसे ही यहाँ पर इनको बैटिंग करने का अच्छा चांस मिला वहाँ पर इन्होंने 30 रन किए, मतलब बैटिंग भी काफ़ी अच्छी करवा लेता है। तो डेफिनेटली हमारी टीम का हिस्सा रहेंगे यहाँ पर सुदर्शन सिंह। इसके साथ यहाँ पर सुनील कुमार जी, ओके ओके, इनको आप लोग जीएल में लोगे। स्मॉल लीग के लिए I think अभी के लिए इनको लेके जाना खतरा है। इसके साथ पार्थ वाघाणी जो कि पिछली दो मैच के अंदर विकेटलेस रहे, लेकिन ओवरऑल ये टूर्नामेंट इनके लिए अच्छी रही है। दो बार इन्होंने दो विकेट निकाली है, दो बार एक विकेट निकाली है। इवन ओवर्स की बात की जाए तो हर मैच के अंदर जहां पर ये खेले हर मैच के अंदर यहाँ पर दो ओवर्स की पूरी गेंदबाजी करवाई है, तो यही इनके लिए प्लस पॉइंट है। बाकी ओवरऑल इससे पहले इनके इक्कीस मैच के अंदर बीस विकेट थे। राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी आखिर में आता है। इसके साथ सुब्रमण्यम कन्नन आपके लिए वाइस कैप्टन वगैरह की चॉइस रहेंगी। इस टीम से कप्तान के लिए आयुष शर्मा बेस्ट ऑप्शन है, बाकी हरिप्रसाद ए और सुब्रमण्यम कन्नन इन दोनों में से किसी एक को आप लोग वाइस कैप्टन कर सकते हो। लेकिन क्योंकि यहाँ पर हरिप्रसाद ए बैटिंग से भी ऊपर आ रहे हैं तो I think ये वाइस कैप्टनशिप के लिए सेफ ऑप्शन रहेंगे। इसके साथ यहाँ पर अशोक कुमार आर ओके ओके और सृजन खारे भी ठीक ठाक रहेंगे। इन दोनों की बैटिंग नहीं आई, बाकी ये बैटिंग से थोड़े से ऊपर ऊपर खेलेंगे। और खासतौर पर यहाँ पर सृजन खारे शुरुआत की मैचेस के अंदर तीसरे नंबर पर खेलते थे, लेकिन पिछले कुछ मैचेस के अंदर काफ़ी नीचे खेलते हैं। स्टार्टिंग में यहाँ पर सुब्रमण्यम कन्नन और यहाँ पर पार्थ वाघाणी डेथ ओवर्स में यहाँ पर पार्थ वाघाणी और आयुध शर्मा डेथ ओवर्स में आए थे। और इसके अलावा बेंच में से कोई प्लेयर खेलेगा तो इनके रिकॉर्ड और उनके स्टैट्स आपको telegram channel पर दिए जाएंगे। आप लोग telegram channel से जुड़े रहेगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसी लिंक से ही आपको telegram channel को ज्वाइन करना रहेगा। बात करते हैं हम लोग यहाँ पर रॉयल्स की, जो कि ग्यारह में से तीन मुकाबलों में जीतते हैं, आठ मुकाबले इन्होंने हारे हैं। ओवरऑल ये आउट ऑफ टूर्नामेंट ही है और ये मैच इनके लिए औपचारिकता है। ओपनिंग में भानु आनंद दिखेंगे यहाँ पर वीरेंद्र चौहान के साथ। Virendra Chauhan wicket keeping section, Bhanu Anand wicket keeping section से दिखेंगे। Bhanu Anand as a player very important pick, इनको हम लोग विकेट कीपिंग सेक्शन से लेके जाएंगे, ये सेफ है। तो यहाँ पर भानु आनंद है और सामने वाली टीम से सिद्धार्थ नायडू, ये दोनों प्लेयर को हम लोग यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन से लेके जा सकते हैं। यानी कि समझ लीजिएगा आज आपको एक बार फिर से दो विकेट कीपर के साथ जाना है। और ये इन दोनों की मैच जब भी होती है हम लोग यहाँ पर दोनों विकेट कीपर को लेते हैं। वीरेंद्र चौहान हमारे लिए रिस्की पिक रहेंगे, बाकी ओवरऑल इनका परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहा है, एक बार इकसठ बाईस ग्यारह पंद्रह ठीक ठाक रन कर रहे हैं। हरिप्रसाद ए थोड़े से निराश जरूर किए इन्होंने, लेकिन ओवरऑल परफॉर्मेंस इनका अच्छा रहा है, तो ले सकते हैं, इनको सेफ रहेगा, इनको लेके जाना। लास्ट में किरण वन डाउन खेलने के लिए भी आए थे, हालांकि ओवर्स वगैरह करवाने चाहिए क्योंकि पिछली बार देखो टी ट्वेंटी की बात की जाए तो वहाँ पर इन्होंने तीन चार मैचेस के अंदर ओवर्स करवाई थी और जहाँ जहाँ ओवर्स करवाई थी वहाँ वहाँ इन्होंने विकेट निकाली थी। यहाँ पर इस टूर्नामेंट के दौरान इन्होंने एक ही बार ओवर्स करवाई जहाँ पर ये विकेटलेस रहे हैं, एक्सेप्टेशन है अभी भी।
नदीम खान ने एक बार बयालीस किए, एक बार इक्कीस किए, बाकी ज़्यादातर कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है। इन्होंने ओपनिंग भी करवा ली, तीसरे नंबर पर भी खेल लिए, चौथे नंबर पर भी खेल लिए, थोड़े से नीचे भी खेल लिए। देखो यहाँ पर ना एक चीज़ है, हर मैच के अंदर आपसे हर टीम के अंदर आपको बैटिंग ऑर्डर में ऊपर नीचे होता हुआ दिखेगा। हर मैच के अंदर यहाँ पर बैटिंग ऑर्डर में चेंज होता है। इसके साथ विजय वत्स दो बार यहाँ पर ट्वेंटी प्लस किए हुए, बाकी कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है, इनको आप लोग जीएल में ले सकते हैं। बाकी तेजस बकोरा, इन इस प्लेयर को मैंने दोनों ही मैच में लिया है, एक बार उनतीस के, एक बार एक विकेट निकाला, अच्छा एडवांटेज दिया। ओवरऑल नब्बे मैच में 150 विकेट है, तो इनको हम लोग एक बार फिर से भी लेके जाएंगे। प्रदीप रोशन आर ओके ओके रहेंगे। हालांकि आपकी जानकारी के लिए बता दूं, लास्ट मैच के भले ही सातवें नंबर पर खेले हो, लेकिन इसी टूर्नामेंट के दौरान इन्होंने ओपनिंग भी करवाई है, तीसरे चौथे नंबर पर भी खेल चुके हैं। तो ये बैटिंग ऑर्डर इनका भी कोई फिक्स नहीं है, बाकी परफॉर्मेंस इनका यही है कि अभी तक कुछ खास किया नहीं है। इसके साथ यहाँ पर राजकवि राजगोपाल, ये मैक्सिमम टाइम हमारी टीम के वाइस कैप्टन रहते हैं और इस मैच में भी मैं इनको सजेस्ट करूंगा, इनको आप लोग वाइस कैप्टन वगैरह कर सकते हैं। डेफिनेटली यहाँ पर सेफ ऑप्शन है, हर मैच के अंदर ऐसे बैटिंग बॉलिंग से एडवांटेज देगा। सेम जी यहाँ शिशिर एच आर जो कि टीम की कप्तानशिप करवा रहे हैं, आप लोग अपनी टीम की इनको वाइस कप्तानशिप दे सकते हो। तो इस टीम से दो ऑप्शंस मिले हमें यहाँ पर वाइस कप्तानशिप के लिए, एक यहाँ पर राजकवि राजगोपाल और इसके साथ यहाँ पर शिशिर एच आर। वाइस कप्तान इसलिए क्योंकि आई शर्मा सेफ ऑप्शन है। एस मगेश इंपॉर्टेंस रहेंगे और लॉरेंस जवाहर राज को भी हमें लेके जाना है, ये दोनों प्लेयर को भी ड्रॉप नहीं करना है। तो बॉलिंग सेक्शन इनका भी तगड़ा है यहाँ पर। और प्रवीण कुमार एस, वैसे इनका कोई खास परफॉर्मेंस देख सकते हैं आप लोग यहाँ से, पिछली दोनों मैच के अंदर विकेट निकाली है, इनके ऊपर किसी की नज़र नहीं होगी, ध्यान में रखिएगा, कोई नज़र नहीं होगी इनके ऊपर, लेकिन आप लोग इनके ऊपर भरोसा कर सकते हैं क्योंकि अभी तक इन्होंने परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा दिया है। स्टार्टिंग में एस मगेश, तेजस बरोका, डेथ ओवर्स में यहाँ पर तेजस बरोका के साथ यहाँ पर प्रदीप रोशन और इनके साथ यहाँ पर बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके रिकॉर्ड प्रदीप रोशन नहीं यहाँ पर, सॉरी प्रवीण कुमार एस आएंगे, सॉरी यहाँ पर कंफ्यूज मत होना, मैंने प्रदीप रोशन नाम लिख दिया। यहाँ से बेंच में से कोई प्लेयर खेलेगा तो इनके रिकॉर्ड और उनके स्टैट्स आपको टेलीग्राम में दिए जाएंगे, आप लोग टेलीग्राम से जुड़िएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसी लिंक से ज्वाइन करना। अभी के लिए देखते हैं हमारी डेमो फैंटेसी टीम की आवश्यकता है, कौन से प्लेयर को लेकर जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ पर ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से हम लोग भानु आनंद को ले रहे हैं। अगर आप लोग बोले कि यहाँ पर नायडू को नहीं लिया, देखो यार बहुत सारा कंफ्यूजन है क्योंकि बॉलिंग सेक्शन में ऐसे ऐसे ऑप्शन है, सारे के सारे विकेट टेकर गेंदबाज है, अभी भी कुछ प्लेयर को हम लोग नहीं ले, ले पा रहे हैं। तो ये आपकी चॉइस रहेगी, आप लोग चाहो तो दो विकेट कीपर के साथ जा सकते हैं। बैटिंग सेक्शन से मैंने यहाँ पर नदीम खान को लिया है, बाकी और कोई चॉइस नहीं है और एक ही एक ही बैट्समैन को हमें लेना है। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर आयुध शर्मा, एस हरिराम के और इनके चेहरे पर तेजस बरोका हमारे टीम में रहेंगे। और बॉलिंग सेक्शन यहाँ पर बात की जाए, यहाँ पर हरिराम के, के ऊपर हम लोग रिस्क ले सकते हैं। आगे बढ़ते बात बात करते हैं आगे। बॉलिंग सेक्शन से सीसी एच आर है, राज कवि राजगोपाल है, हरिप्रसाद है, सुब्रमण्यम कन्नन है, एस मगेश है, लॉरेंस जवाहरराज को लिया जिनका सिलेक्शन सिर्फ तीन परसेंटेज है।
यहाँ पर अभी भी वाघाणी और सुदर्शन सिंह, ये दोनों अभी भी हमारी चॉइस हैं। किनको ले, किन की जगह पर ले सकते हैं? तो हरिराम के की जगह पर आप लोग यहाँ पर वाघाणी या तो यहाँ पर सुदर्शन सिंह, इन दोनों में से किसी एक को ले सकते हैं। आ, दोनों ही का परफॉर्मेंस ओवरऑल काफ़ी ज़बरदस्त रहा है। टीम की बात करते हैं, टीम के कप्तान आयुध शर्मा है, वाइस कैप्टन राजकवि राजगोपाल है। और सेफ ऑप्शन की बात की जाए तो सीसी एचआर है। बाकी कुछ रिस्क लेना चाहो तो हरिप्रसाद है। बाकी टीम यही रहेगी। इसमें हालांकि लाइनअप के बाद जो भी आखिरी अपडेट और आखिरी हमारी स्मॉल लीग ग्रैंड लीग की टीम रहेगी वो आपको टेलीग्राम में दी जाएगी। आप लोग टेलीग्राम से जुड़िएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसी लिंक से ही टेलीग्राम को आपको ज्वाइन करना है। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट करना है, साथ में यहाँ पर यूट्यूब चैनल को Subscribe करना है ताकि आगे आने वाली वीडियो आपको मिले और इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर जल्दी से जल्दी मिल जाए। बाकी मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। आ, तब तक आप लोग पूरा वीडियो देखो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी सी खुद की एक टीम बनाओ और अच्छी खासी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।